Good morning friends, welcome back to my channel SONI EDUCATION POINT. मेरे चैनल में आप सभी मित्रों का फिर से स्वागत है। अभी मैं आप सभी के लिए बिहार प्राथमिक विद्यालय प्रधान शिक्षक नियुक्ति परीक्षा से संबंधित DELED विषय के VVI प्रश्नों को लेकर मैं आया हूं आपके समक्ष, जिसमें 30 VVI महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। तो आइए फ्रेंड्स हम लोग उसे देखते हैं। सीरियल नंबर 121 में है, मानवीय मूल्यों जो प्रकृति में सर्वाधिक है के विकास का अर्थ है क्या है? मातारोपण, अंगीकरण, अनुकरण, अभिव्यक्ति। जी हाँ, 121 का डी अभिव्यक्ति बिल्कुल सही उत्तर है। 122 नंबर देखें, अपने विद्यार्थियों को समझने के लिए एक शिक्षक को अच्छा जानकार होना चाहिए। जी हाँ, बिल्कुल सत्य बात है। तो ऑप्शन ए में है बालक मनोविज्ञान का, बच्चों को समझने की प्रवृत्ति का, विषय वस्तु के प्रति विद्यार्थियों के मत का, और डी में उपयुक्त सभी। जी हाँ, 122 का डी बिल-, बिल्कुल सही उत्तर है, उपयुक्त सभी। 123 नंबर देखेंगे फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से किस स्तर में बच्चे अपने समकक्षी वर्ग के सक्रिय सदस्य बनते हैं? जी हाँ, ध्यान देंगे, बच्चे की बात हो रही है, सक्रिय एक्टिव मेंबर्स कब बनते हैं, किस स्तर के बच्चे? तो ए में है किशोरावस्था, बी में वयस्कावस्था, सी में पाक बाल्यावस्था और डी में है बाल्यावस्था। तो फ्रेंड्स 123 का ये किशोरावस्था है, इसमें समकक्षी वर्ग के जो सक्रिय सदस्य बनते हैं वो बच्चे किशोरावस्था के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे 124 नंबर को, मनोचित्रण का संदर्भ है। जी हाँ, मनोचित्रण का संदर्भ है 124 का डी देखेंगे, मन के प्रकार्य का अन्वेषण। जी हाँ, मनोचित्रण का संबंध क्या होता है कि मन के प्रकार्य का अन्वेषण होता है। जी हाँ, 125 नंबर देखेंगे फ्रेंड्स, प्रतिभाशाली होने का संकेत निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? ध्यान देंगे, यहाँ नकारात्मक बातें पूछी जा रही हैं कि प्रतिभाशाली होने का संकेत निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है। तो 125 का बी देखेंगे कि दूसरों के साथ लड़ना, सबसे सटीक और सही उत्तर 125 का बी है। 126 नंबर देखेंगे, एक प्रसामान्य 12 वर्ष उम्र के बच्चे में सबसे अधिक होना संभव है। जी हाँ, क्या संभव है? तो डी नंबर को देखेंगे कि समकक्षी के अनुमोदन के लिए बेचैनी। जी हाँ, समकक्षी जो होते हैं उनके क्लास के जो बच्चे हैं उनके अनुमोदन के लिए बेचैनी होती है कि वो हमसे आगे न बढ़े, उनके समान मैं भी बनूं। 126 का डी। 127 नंबर देखेंगे, एक सौ सत्ताईस नंबर प्रश्न है फ्रेंड्स कि विद्यालय के विद्यार्थियों को भाग जाने के कारण है। देखिए बहुत बड़ी VVI महत्वपूर्ण सवाल है कि विद्यालय के विद्यार्थियों को भाग जाने का कारण क्या है। तो ए में देखेंगे कि कक्षा शिक्षण में रुचि का अभाव, बी में है विद्यार्थियों में अध्ययन में रुचि का अभाव, सी में है विद्यार्थियों को दंड नहीं देना और डी में है कि समस्या के प्रति शिक्षकों का निर्दय अभिवृत्ति। तो फ्रेंड्स 127 का ये सबसे सटीक उत्तर है कि कक्षा शिक्षण में रुचि का अभाव। अगर फ्रेंड्स अगर आपके कक्षा में रुचि नहीं है, आपके कक्षा शिक्षण में आप अगर वर्ग में जाते हैं पढ़ाने, वहाँ आप जो पढ़ाते हैं शिक्षण करते हैं उसमें अगर रुचि नहीं है बच्चों का तो बच्चे भाग जाते हैं। जी हाँ, सबसे सटीक उत्तर है 127 का ए। 128 नंबर प्रश्न है, विद्यार्थियों में श्रम की स्फूर्ति का विकास करने के लिए क्या करना चाहिए? तो समय समय पर विद्यार्थियों को श्रम करने का अवसर देना पड़ेगा। जी हाँ, ये सबसे सटीक है 128 का सी कि समय समय पर विद्यार्थियों को आप श्रम करने का अवसर देना पड़ेगा, तभी जाके बच्चे जो है श्रम की स्फूर्ति का विकास उनमें होगा। एक सौ उनतीस नंबर देखेंगे फ्रेंड्स कि बाल विकास की परिभाषा का अध्ययन क्षेत्र है जो, बी नंबर देखें एक सौ उनतीस का, कि किसी बच्चे का संज्ञानात्मक, सामाजिक तथा दूसरे सामर्थ्यों का क्रमिक विकास के लिए उत्तरदायी होना। जी हाँ, एक सौ उनतीस का डी, बाल विकास की परिभाषा का अध्ययन क्षेत्र है जो किसी बच्चे का संज्ञानात्मक, सामाजिक तथा दूसरे सामर्थ्यों का क्रमिक विकास के लिए उत्तरदायी होना। 130 नंबर देखेंगे फ्रेंड्स कि प्राथमिक शिक्षक के लिए बाल मनोविज्ञान का ज्ञान आवश्यक है क्योंकि, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल मैंने आप, आपके समक्ष रखा है कि प्राथमिक शिक्षक के लिए बाल मनोविज्ञान का ज्ञान आवश्यक है क्योंकि यह बच्चों के व्यवहार को समझने में शिक्षक की सहायता करता है। जी हाँ, बिल्कुल सटीक उत्तर है 130 का डी। 131 नंबर देखेंगे, विद्यार्थी में अवांछित व्यवहार को किंचित परिवर्तन करने में सबसे प्रभावी पद्धति है। जी हाँ, कौन सा पद्धति है? तो अवांछित व्यवहार के कारणों को ढूंढना एवं उपचार का प्रबंधन करना। जी हाँ, 131 का सी। 132 नंबर देखेंगे, आपको शिक्षक दिवस पर कुछ विद्यार्थियों ने एक बधाई पत्र भेजा है तो आप क्या करेंगे? आप क्या करेंगे? तो ये प्रश्न फ्रेंड्स आपसे जुड़ा हुआ है कि आपके आपको शिक्षक दिवस पर कुछ विद्यार्थियों ने एक बधाई पत्र भेजा है तो आप क्या करेंगे? कुछ नहीं करेंगे, उन्हें धन्यवाद देंगे, उन्हें पैसों की बर्बादी नहीं करने के लिए बोलेंगे, उन्हें बदले में शुभकामनाएं देंगे। तो 132 का बी सटीक उत्तर है कि उन्हें धन्यवाद देंगे।
133 नंबर प्रश्न देखेंगे कि जब एक विद्यार्थी असफल होता है तो समझा जाता है कि यह व्यक्तिक असफलता है। जी हाँ, 133 का डी, यह व्यक्तिक असफलता है। 134 नंबर, किसी विद्यार्थी की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है, क्या विशेषता है? इसमें सब, सब में से 134 का डी होगा, आज्ञाकारिता, ये महत्वपूर्ण विशेषता होती है। 135 नंबर देखिए, आप किसी कक्षा में पाठ पढ़ाते हैं और एक विद्यार्थी विषय से असंबद्ध एक प्रश्न पूछता है तो आप क्या करेंगे? जी हाँ, आइए आपसे जुड़ी हुई सवाल है। आम आपको वर्ग कक्ष में ऐसा देखने को भी मिलता होगा कि किसी, आप किसी पाठ, पाठ को पढ़ाते हैं, मान लेते हैं कि फाइव क्लास में पढ़ा रहे हैं, तो एक विद्यार्थी विषय से असंबद्ध, मान लेते हैं आप महात्मा गांधी पढ़ा रहे हैं, आपको लाल बहादुर शास्त्री के बारे में पूछ देगा तो आप क्या करेंगे? तो फ्रेंड्स, इसका 135 का डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही है कि कक्षा के बाद प्रश्न का उत्तर देंगे। जी हाँ, अब हमारी कक्षा हम महात्मा गांधी पढ़ा रहे हैं, उसी समय हम लाल बहादुर शास्त्री को फिर छेड़ देंगे तो बच्चे का मन इधर से उधर चला जाएगा, कन्वर्ट होने लगेगा। तो उसे क्या कहेंगे कि कक्षा के बाद प्रश्न का उत्तर आपका हम देंगे। 136 नंबर देखें कि बुनियादी स्तर पर मातृभाषा में शिक्षण देना बेहतर है क्योंकि यह प्राकृतिक वातावरण में बच्चों को सीखने में सहायता करेगा। जी हाँ, 136 का डी। फ्रेंड्स ध्यान देंगे, बहुत सारे मेरे मित्र हैं जो मेरे चैनल को बिना सब्सक्राइब किए हुए हैं वीडियो को देखते हैं, तो उनसे मुझे मेरा आग्रह है कि कृपया मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर ले, लाइक करें, कमेंट्स करें। आपको जो उचित समाधान उचित लगे आप कमेंट में भी लिख सकते हैं, कमेंट बॉक्स में आपका सादर आमंत्रण है, आमंत्रित करता हूं मैं आपको कि आप अपना कमेंट्स देंगे, हमें विचार अपना देंगे कि किस प्रकार का वीडियो है, कैसा मैं डालूँ, आपके लिए और क्या चाहिए, कौन से विषय आपका कमज़ोर है। तो फ्रेंड्स मैं आगे अब प्रश्नों को लेकर चलता हूँ। 136 नंबर देखेंगे, बुनियादी स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा देना बेहतर है क्योंकि यह प्राकृतिक वातावरण बच्चों को सीखने में सहायता करेगा। जी हाँ, 136 का डी। एक सौ सैंतीस नंबर है, श्याम पट पर लिखते समय सबसे महत्वपूर्ण क्या है? अच्छी लिखावट, लेखन में स्पष्टता, बड़े अक्षरों में लिखना, छोटे अक्षरों में लिखना। तो एक सौ सैंतीस का डी होगा कि लेखन में स्पष्टता आपकी होनी चाहिए। एक सौ अड़तीस नंबर, आपकी कक्षा में एक छात्र देर से आता है तो आप क्या करेंगे? आपकी कक्षा में ऐसा तो आम प्रतिदिन ऐसा देखने को मिलता है कोई ना कोई छात्र लेट से ही आता है, तो आपकी कक्षा में एक छात्र देर से आता है तो आप क्या करेंगे? क्या उसको अभिभावकों को सूचित करेंगे, उसे दंड देंगे, सी में है कारण जानने की चेष्टा करेंगे और डी में है उस पर कोई ध्यान नहीं देंगे। तो फ्रेंड्स एक सौ अड़तीस का सी बिल्कुल सटीक और सही उत्तर है कि उसका कारण जानने की चेष्टा करेंगे कि वो बच्चा लेट से क्यों आया। एक सौ उनचालीस नंबर, विद्यालय में विद्यार्थियों की कैसे अभिप्रेरित करना उचित है? जी हाँ, कैसे आप अभिप्रेरित करेंगे किस प्रकार उचित है? तो गहन अध्ययन द्वारा। आप क्या करेंगे? एक सौ उनचालीस का सी, गहन अध्ययन द्वारा अभिप्रेरित करना उचित है। 140 नंबर देखेंगे, शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए। शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए, कैसा होना चाहिए कि विद्यार्थियों में व्यावसायिक कुशलता का विकास करना, विद्यार्थियों में सामाजिक जागरूकता का विकास करना, व्यवहारिक जीवन के लिए विद्यार्थियों को तैयार करना, उपरोक्त सभी। जी हाँ, 140 का डी, ये तीनों सही है, उपरोक्त सभी। 141 नंबर देखें कि भाषा की पाठ्य पुस्तिका में हिंदीतर भाषाओं को भी जगह मिलनी चाहिए, यह कथन, इस कथन के समर्थन में कौन सा तर्क काम करेगा? जी हाँ, तो ये मैं देखिए 141 का में है, इससे त्रिभाषा सूत्र का पालन किया जा सकता है। जी हाँ, त्रिभाषा सूत्र में क्या है कि तीनों भाषाओं को आप समाहित कर सकते हैं, उसका पालन किया जा सकता है। एक सौ इकतालीस का ए। 142 नंबर देखेंगे, लेखन क्षमता का विकास करने के संदर्भ में आपके लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण है, क्या महत्वपूर्ण है? तो फ्रेंड्स देखिए ऑप्शन नंबर डी को कि सुनी, पढ़ी और समझी हुई बातों की स्वाभाविक लिखित अभिव्यक्ति। जी हाँ, ये बिल्कुल सटीक उत्तर है लेखन क्षमता के विकास में। 143 नंबर देखें कि कोई भी भाषा पुस्तक तभी सफल मानी जाएगी जब वह बच्चों में साहित्य की धरोहर और वर्तमान साहित्य के लिए उत्सुक बनाए। जी हाँ, 143 का बी। 144 नंबर देखें, अंतःवाक की संकल्पना किससे संबंध है? जी हाँ, किस मनोविज्ञानी से संबंध है? यह प्रश्न आ गया साइकोलॉजी का। अंतःवाक की संकल्पना स्किनर से संबंध है। याद रखेंगे फ्रेंड, स्किनर से संबंध है, अंतःवाक स्किनर। 145 नंबर देखेंगे, भाषा की कक्षा को एक समावेशी कक्षा बनाने के लिए आवश्यक है कि, जी हाँ, भाषा की कक्षा है और उसे समावेशी कक्षा बनाना है तो उसके लिए क्या आवश्यक है? आवश्यक है भाषाई कुशलताओं का आकलन न किया जाए। जी हाँ, 145 का सी बिल्कुल सटीक उत्तर है। 146 नंबर देखेंगे कि पूरक पाठ्य पाठन सामग्री का उद्देश्य है। जी हाँ, पूरक पाठन सामग्री का उद्देश्य है कि द्रुत गति से पठन की योग्यता का विकास करना। जी हाँ, 146 का डी, डी बिल्कुल सटीक उत्तर है। एक नंबर देखेंगे, भाषा और चिंतन में संबंध होता है, यह कथन किसका है? फ्रेंड्स ध्यान देंगे, यह कथन है किसका नहीं है, यह कैसा कथन है? व्यर्थ का है, पूर्णतः सही, आंशिक रूप से सही या पूर्णतः गलत है। तो भाषा और चिंतन में संबंध होता है, यह कथन आंशिक रूप से सही है। सैंतालीस का सी। अड़तालीस नंबर देखेंगे, हर व्यक्ति को मैंने ही सच्चाई दिखाई, वाक पर चर्चा करने का उद्देश्य क्या है? तो 148 का ये देखेंगे कि बच्चों को भाषा की नियमबद्ध प्रकृति की पहचान और उसका विश्लेषण करना सिखाना। 148 का ये बिल्कुल सटीक उत्तर है। एक सौ उनचास को देखेंगे, हिंदी भाषा के प्रश्न पत्र में आप किस सवाल को सबसे बेहतर मानते हैं? जी हाँ, ये आपसे जुड़ी ही फ्रेंड्स सवाल है। मैं ऐसा ही प्रश्न लाता हूँ जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसी टाइप के प्रश्न जो है परीक्षा में भी पूछे जाएंगे, तो आप ध्यानपूर्वक मेरी बातों को, इन प्रश्नों को देखें और याद करें। हिंदी भाषा के प्रश्न पत्र में आप किस सवाल को सबसे बेहतर मानते हैं? तो इसका ऑप्शन नंबर ए देखें कि अगर आप बाबा भारती की जगह होते तो क्या करते? जी हाँ, एक सौ उनचास का ए बिल्कुल सटीक और सही उत्तर है। 150 नंबर को देखेंगे कि भाषा शिक्षण में पाठ्य पुस्तकों के अतिरिक्त कौन सा सबसे कम प्रभावशाली है? जी हाँ, पाठ्य पुस्तक के अतिरिक्त पूछा जा रहा है कि कौन सा सबसे कम प्रभावशाली है। तो ए में है घटना वर्णन करना, बी में है प्रश्नों के उत्तर लिखना, सी में है संवाद अदायगी और डी में है परिचर्चा करना। तो फ्रेंड्स इसका सटीक और सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, प्रश्नों के उत्तर लिखना। जी हाँ, तो फ्रेंड्स ये थे तीस प्रश्नों का जो है संग्रह मेरे पास VVI महत्वपूर्ण सवाल था। मुझे आशा और पूर्ण विश्वास है कि इन प्रश्नों को आप सुनकर देखकर लाभान्वित होंगे और अच्छे से अच्छे परीक्षा में अंक प्राप्त करेंगे। अगर मेरे चैनल में फ्रेंड्स आप नए हैं तो मेरे चैनल को आप कृपया सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें ऑल करके, ताकि आप तक मेरे जितने भी वीडियो है प्रधान शिक्षक से संबंधित आप तक पहुंच सके और अपने मित्रों को भी शेयर करें। हाँ फ्रेंड्स, अगर वीडियो को देखने में मेरे जो पिक्चर्स मैंने जो बनाया उसको देखने में अगर असुविधा है तो सेटिंग में जाकर आ, उसका जो है हाई डिफिनीशन कर ले जो है, आ, तो उससे अच्छा आपका फिगर शो होगा। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे आप मेरे चैनल को देखें इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा एक ही लक्ष्य है फ्रेंड्स कि आपकी सफलता ही मेरा लक्ष्य है। मैं संतोष सोनी, मेरा ये एक ही लक्ष्य है कि आपकी सफलता कराना ही मेरा लक्ष्य है। धन्यवाद।